नमस्कार, मैं हूं Brij Dwivedi, आप देख रहे हैं live law. Delhi high court ने केंद्र सरकार की agnipath yojana को चुनौती देने वाली याचिकाएं खारिज की। इसका मतलब यह है कि कोर्ट ने agnipath yojana को सही ठहराया। कोर्ट ने कहा, उसे इस तरह की योजना में हस्तक्षेप करने का कोई कारण नहीं दिखता है। चीफ जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा और जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद की डिविजनल बेंच ने फैसला सुनाया। फैसला पिछले साल 15 दिसंबर को सुरक्षित रखा गया था। कुल 23 याचिकाओं में से 5 ने agnipath yojana को चुनौती दी थी। पिछली भर्ती योजना के अनुसार नियुक्ति की मांग करने वाली अन्य 18 याचिकाओं को भी खारिज कर दिया गया है। supreme court ने पहले agnipath भर्ती योजना को चुनौती देने वाली high court में लंबित सभी याचिकाओं को ट्रांसफर कर दिया था, जहां इसी तरह की याचिकाएं पहले से ही लंबित थीं। याचिकाओं को खारिज करने की मांग करते हुए केंद्र ने अदालत से कहा था, देश की सुरक्षा के लिए चुस्त, युवा और तकनीकी रूप से मजबूत सशस्त्र बलों की आवश्यकता है। सरकार का कहना है कि योजना का उद्देश्य युवा लड़ाकू फोर्स तैयार करना है, जो नई चुनौतियों का सामना करने में शारीरिक और मानसिक रूप से सक्षम होगा। सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए agnipath yojana पिछले साल 14 जून को शुरू की गई। योजना के नियमों के अनुसार साढ़े सत्रह से 21 वर्ष की आयु के युवा आवेदन करने के पात्र हैं और उन्हें 4 साल के कार्यकाल के लिए शामिल किया जाएगा। योजना के अनुसार उनमें से 25% की सेवा नियमित कर दी जाएगी। agnipath की शुरुआत के बाद इस योजना के खिलाफ कई राज्यों में विरोध शुरू हो गया था। बाद में सरकार ने 2022 में भर्ती के लिए ऊपरी आयु सीमा को बढ़ाकर 23 वर्ष कर दिया। इसी तरह के legal अपडेट्स पाने के लिए देखते रहिए Live Law. शुक्रिया।